के दम पर किन शेयर और सेक्टर्स में आज एक्शन देखने को मिलेगा, पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी अरमान स्टूडियो में मेरे साथ जुड़ चुके हैं। अरमान बताइए, गुड मॉर्निंग, आज की अहम ट्रिगर्स कौन से हैं और खबरों के दम पर कहाँ एक्शन दिखेगा?
जी बिल्कुल, सबसे पहले आपको एक कैश में एक नतीजे आते हुए दिखेंगे, वेबसॉल एनर्जी सिस्टम है उसके नतीजे आते हुए दिखेंगे। DFM Foods पर भी ध्यान रखिएगा क्योंकि डी लिस्टिंग पर बोर्ड बैठक है। eMudhra, इनका लॉक इन पीरियड आज खत्म होने वाला है। इंफीबीम एवेन्यूज की अगर बात करें तो वहां पर भी बोर्ड बैठक है पूंजी जुटाने पर विचार के लिए। निपॉन लाइफ, ये उसका एफएनओ में आज आखिरी दिन होगा, सितंबर सीरीज से ये एफएनओ से बाहर होने वाला है। एक्स डेट है कुछ जिसमें PI Industries है जिसमें फाइनल डिविडेंड तीन का, रामा स्टील ट्यूब्स है जिसमें स्टॉक स्प्लिट है फाइव टू वन का, कॉस्टल कॉर्पोरेशन जो right issue of equity shares है। और अगर आप आईपीओ की अपडेट दे देते हैं, सबसे पहले ड्रीम फोक्स पर ध्यान रखिएगा जिसमें उनको जो सब्सक्रिप्शन मिलता हुआ दिखा है, बढ़िया सब्सक्रिप्शन मिलता हुआ दिखा है। ओवरऑल दो गुना ऑलरेडी भर चुका है, जिसमें रिटेल का हिस्सा तो लगभग आठ गुना भर चुका है। अगर क्यूआईबी देखेंगे तो वो भी लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट है। खबरों में भारती एयरटेल पर ध्यान रखिएगा क्योंकि एयरटेल में जो सिंगटेल है ट्रांसफर करेगी अपने शेयर्स और भारती टेलीकॉम को ट्रांसफर किए जाएंगे, जो ट्रांसफर करने वाले हैं वो भारती टेलीकॉम को किए जाएंगे और लगभग तेरह हजार करोड़ के आसपास में थ्री पॉइंट थ्री परसेंट हिस्सेदारी है जो वो की जाएगी ट्रांसफर। पीएसपी प्रोजेक्ट्स पर भी ध्यान रखिएगा क्योंकि कंपनी को जो आ, इनका एक सेगमेंट है उसको लगभग टू दो ढाई सौ करोड़ का जो है वो ऑर्डर मिलता हुआ दिखा है। पीबी फिनटेक जिसमें वाई की एनपी जो मार्केटिंग में बत्तीस करोड़ का वो निवेश की मंजूरी मिल चुकी है, उसी के साथ साथ अधिग्रहण के बाद अब कंपनी के पास जो होगी लगभग पैंतालीस से इक्यावन परसेंट जो होगी हिस्सेदारी होगी और पैसा बाजार मार्केटिंग और कंसल्टिंग में भी लगभग ढाई सौ करोड़ निवेश करने की मंजूरी मिल चुकी है। पराग मिल्स पर ध्यान रखिएगा क्योंकि प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के माध्यम से लगभग एक सौ तेरह करोड़ जुटाए जाएंगे और ये जो भाव पे जो भाव है जिस पे जुटाए जाएंगे वो है नाइन्टी थ्री पॉइंट सेवन फाइव और प्रमोटर को लगभग एटीन पॉइंट सेवन फाइव करोड़ के वारंट्स भी जो है वो जारी किए गए हैं। एबेन ऑफशोर पर ध्यान रखिएगा कि सेंट्रल बैंक के, सेंट्रल बैंक के साथ जो इन्होंने एक सेटलमेंट का करार कर दिया है और ये जो सेटलमेंट करा है वो लगभग एक सौ बाईस करोड़ में इन्होंने वो जो बकाया था उसका सेटलमेंट किया है। एनएचपीसी पर ध्यान रखिएगा क्योंकि कंपनी ने राजस्थान सरकार के साथ एक करार किया है और ये ultra mega renewable energy park बनाने के लिए जो करार है वो किया गया है। और अंत में एसबीआई कार्ड्स और बैंक्स पर ध्यान रखिएगा क्योंकि आरबीआई ने जो अमेरिकन एक्सप्रेस पर जो लगाई थी कारोबार प्रतिबंध की जो लगाया था पहले, अब वो हटा दिया है। और अप्रैल अगर आपको मैं बताऊं तो ये अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में जो नए कार्ड जारी करने पर जो बैन लगाया था जो कि अब नहीं है।
ओके अरमान, शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए कि खबरों के दम पर कहां कहां एक्शन रहने वाला है। तो स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन पर भी जरूर फोकस करिएगा, अच्छी कमाई का मौका वहां मिल सकता है।